विद्यार्थी हों, इससे पूर्व हम पोधों में जनन, विशय वस्तू पर, मेल और फीमेल भागों की सनरशना, पोलिनेशन, परागकन की सनरशना, पिजान्ड की सनरशना का विश्त्रद अध्यन कर चुके हैं आज हम निशेचन और द्वी निशेचन की प्रक्रिया को इस वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं इससे पूर्व यह प्रक्रिया हमने देखी है, कि निशेचन से पूर्व परागकन में क्या-क्या परिवर्दन हुए थे परागकन इस्टिगमा पर पहुशने के बाद अंकूरित हुआ था परागकन में अंकूरन से जो परागनली का उत्पन्न हुई वो लंबी होकर ब्रून पोश की और बढ़ती है और माइक्रो पाइलर सीरे से ब्रून कोश के अंदर प्रवेश करती है ये चित्र में आप देख पा रहे हैं इस परागनली का के अंदर हमें दो जनन केंद्रक और एक वर्दी केंद्रक दिखाई दे रहा है ये वर्दी केंद्रक समय के साथ विलुप्त हो जाता है और इसका कारे होता है जनन केंद्रक को पोशर देना अब ये दोनों जनन केंद्रक और ये बीच में एक और ये पोलर नुकलियाई इनमें क्या करिया होती है ये हम आगे देखने का प्रयत्न करते हैं सबसे पहले यहां दो प्रोसे संपन्न होगी नीशेचन और द्वी नीशेचन नीशेचन का मतलब होता है मेल गेमिट और फीमेल गेमिट का आपस में फ्यूज होना अंकूरित पराग नली का में देखा हमने दो जनन केंद्रक और एक वर्दी केंद्रक पाया जाता है एक जनन के अंद्रक एग के साथ फ्यूज होता है और डिपलाइट जाइगोट का निर्मान करता है देखिए आप इस डाइग्राम में दिखाई दे रहा है आपको कि ये पराग नली का भुरून कोश के अंदर माइक्रोपाइलर सीरे से प्रवेश करती है और एक एक और जनन के अंद्रक फ्यूज हो जाते हैं और इस प्रोसेस को केते हम निशेचन और इसके द्वारा डिपलाइट द्वीगोणिक जाइगोट का निर्मान होता है जो आगे चलकर बीज जोर फल का निर्मान करता है अब देखिए आप अगला कि ये जो द्वीतियक द्रूवी के अंद्रक दिखरा है ये दूसरे जनन के अंद्रक के साथ फ्यूज होता है ये द्वीती द्रूवी के अंद्रक प्लस दूसरा जनन के अंद्रक फ्यूज होते हैं तो इस क्रिया को द्वी निशेचन कहते हैं और द्वी निशेचन के पश्यात भुरून पोश का निर्माण होता है अब ये नीशेचन और द्वी नीशेचन का क्या महत्व होता है ये प्रशन दो नमबर में परिक्षा में पूछा जाता है देखिए नीशेचन, नीशेचन के बाद बना जाइगोड आगे चलकर बीज और फल के रूप में विक्सित होता है जबकि द्वी निशेचन के बाद बना ट्रिपलाइड नुकलियस, भुरून पोश, एंडोस्परम में परिवर्तित होता है जिसे हम फलों के गुदे के नाम से जानते हैं इसका कारे होता है विक्सित हो रहे एम्ब्रियों को पोशन प्रदान करना द्वी निशेचन के द्वारा जो बीज बनते हैं वो अपेक्षाकरत उन्नत किस्मके होते हैं उनके उपर विप्रित परिश्थितियों का बदले हुए मोसम का आसानी से प्रभाव नहीं होता है और इन बीजों से उर्पन पोदे अपेक्शाकरत उन्नत किस्म के अच्छी गुणवत्ता वाले होते हैं अर्थात ये पोदे संकरोज में व्रद्धी करते हैं अच्छी हाइब्रीट क्वालिटी के होते हैं